क्या आप अपने किसी भी iPhone me Urdu typing करना चाहते हैं? यानी कि अगर आप इंग्लिश में लिखें और वो उर्दू में टाइप होना चाहिए, या फिर आप चाहते हैं कि आप उर्दू में लिखें और उर्दू में टाइप हो, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स में चले जाएं और नीचे जनरल में आ जाएं, नीचे जाएं, keyboard पे यहाँ पर क्लिक कर लें एंड यहाँ पर है keyboard, क्लिक कर लें। आपको यहाँ पर ऐड न्यू keyboard पे क्लिक करना है। यहाँ पर सर्च करें उर्दू, यहाँ पर उर्दू को सेलेक्ट कर लें। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, अगर आपको यहाँ पर उर्दू में टाइप करना है, उर्दू में टाइप करें, उर्दू में लिख कर आएगा, तो अल्फ़ाबेटिकल वाले पे सेट, सेट कीजिए, नी-, सबसे लास्ट वाले पे। लेकिन अगर आप चाहते हैं इंग्लिश में टाइप करें और उर्दू में टाइप हो, तो ऊपर ट्रांसलिट्रेशन पे आपको क्लिक करना है एंड डन कर देना है। ये आपने डन किया, यहाँ पर देखिए उर्दू ट्रांसलिट्रेशन ऐड हो गया है। यहाँ से आप बाहर निकलें एंड इसके बाद चाहे व्हाट्सएप खोल लें या कोई भी एप्लीकेशन खोल लें, ठीक है। एंड यहाँ पर अपना किसी को भी मैसेज भेजने जाएंगे आप। अब नीचे आपको यहाँ पर इस आइकन पे, ग्लोब के आइकन पे लॉन्ग प्रेस करना है, देर तक दबाएं तो आपको देखिए यहाँ पर उर्दू एन एन ए ये ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर ये इंग्लिश keyboard है, लेकिन यहाँ पर मैं टाइप करूँगा, जैसे मैं टाइप करूँगा सब्सक्राइब, देखिए यहाँ पर लिखा रहा है नीचे, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, इस पर क्लिक कर देंगे बीच वाले पे सब्सक्राइब ज़रूर, तो बीच में देखिए ज़रूर आ गया है, और करें, तो यहाँ सॉरी, और यहाँ पर करें, ये आ गया है। तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस तरीके से हमने ये कर दिया, आप भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।